Hello everyone, my name is Megha Balani and welcome to all of you. तो दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं हमारा chapter, chapter number 7, the necklace. Necklace आपको दिख ही रहा है। नेकलेस क्या होता है? जो गले में हम पहनते हैं, हम लेडीज लोग, गर्ल्स लोग जो पहनते हैं उसको हम नेकलेस कहते हैं। तो इसी से रिलेटेड एक स्टोरी है जिसमें एक लेडी है जो कि नेकलेस बोरो करती हैं अपनी फ्रेंड से और वो उसे लॉस्ट कर देती है और उन, उस नेकलेस को रीपे करने के लिए वो अपने 10 इयर्स गवा देती हैं ताकि वो उसका पैसा जो है दे पाए। इसी से, इसी से रिलेटेड ये स्टोरी है। तो स्टार्ट करते हैं। इसके जो राइटर हैं उनका नाम है गी द, गी द मोपासांट। इनका नाम है, थोड़ा सा अजीब सा नाम है, गी है, वैसे गाय होता है लेकिन यहाँ पे इसको गी बोलेंगे, गी द मोपासांट, ठीक है। तो यहाँ पे फुटप्रिंट विदाउट फीट का ये चैप्टर नंबर 7 है। शुरू करते हैं हम चैप्टर को और क्लास 10th का ये चैप्टर है। सबसे पहले मेन पॉइंट से हम इस चैप्टर को कवर करेंगे। तो फर्स्ट पॉइंट क्या दे रखा है, ये ब्यूटीफुल सी लेडी है जिसको हमने मटिल्डा कहा है, ठीक है। तो ये मटिल्डा है, मटिल्डा जो कि कौन है, मिसेस लॉसेल है। मिसेस लॉसेल कौन है, मिस्टर लॉसेल की वाइफ है, जिनका नाम जो आपको बुक में मिलेगा वो दो दो बार मिलेगा। कभी आपको मिस लॉसेल मिलेगा, सॉरी मिसेस लॉसेल मिलेगा, कभी आपको मटिल्डा मिलेगा। तो एक ही है, अलग अलग नहीं है, एक ही नाम है। मटिल्डा ब्रैकेट में लिखा है मिसेस लॉसेल, मिस्टर लॉसेल की वाइफ है ये। Was a beautiful young lady who was born in a family of clerks by some error of fate. Matilda जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल थी, बहुत ही अच्छी थी, लेकिन उसका जन्म जो हुआ था वो एक क्लर्क की फैमिली में हुआ था, कुछ एरर की वजह से, मतलब जो भाग्य में आ जाता है उस तरह से, यानी वो वैसी लड़की नहीं थी, मतलब उनका जो ब्यूटी था, उनकी जो नेचर था, उनका जो सोच था वो थोड़ा सा लग्जरी टाइप का था। लेकिन उनका जो जन्म हुआ था वो कहाँ हुआ था, एक क्लर्क के घर में हुआ था, और जो कि किस्मत से अलग, मतलब उनकी किस्मत में लिखा हुआ था इस तरह का, वैसा था। She felt that she was born for all delicious and the luxurious of the world. और वो, वो ये फील करती थी कि मेरा जो है, मुझे जन्म लेना चाहिए था कैसे, बहुत ही राजपाट से, ठाट बाट से जो है मेरा इस जन्म, मेरा ये वर्ल्ड होना चाहिए था, मतलब सारी सुख सुविधाएं होनी चाहिए थी मेरे पास, लेकिन ऐसा नहीं था। She had a rich friend, उसकी एक रिच फ्रेंड थी जिसका नाम था मैडम फॉरेस्टियर, ठीक है। उनकी बहुत अच्छी फ्रेंड थी लेकिन वो बहुत ज्यादा अमीर थी, जिसका नाम था madam Forestier. But did not like to visit her because she suffered so much in her ordinary existence. But वो क्या करती थी, अपनी फ्रेंड से मिलना पसंद नहीं करती थी, क्योंकि जब भी वो उसके, उससे मिलकर आती थी वो सफर करती थी, मतलब, गुजरती थी किस चीज से, उसके जो बहुत ज्यादा जो उसका ऑर्डिनरी एग्जिस्टेंस है कि वो खुद कैसी दिखती है और उस अपनी एग्जिस्टेंस मतलब अपनी जो उसके यथार्थ है, जो उसका अभी का जो टाइम है, उसको देख करके वो अपनी फ्रेंड से थोड़ा सा अलग लग, अपने आप को थोड़ा सा अलग फील करती है, थोड़ा डीमोटिवेट हो जाती है कि वो इतनी अमीर है और मैं जो हूँ बहुत गरीब हूँ, तो वो उससे मिलना कम पसंद करती थी, ज़्यादा नहीं जाती, क्योंकि उसकी लग्जरियस देख करके इसका मन फिर वैसा होने लग जाता था, तो इस चीज़ से वो बहुत सफ़र करती थी। Matilda liked good food served in a marvelous dishes, good frocks, uh, good frocks and jewels. और मटिल्डा जो है उसको पसंद आता था कि खाने बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें होनी चाहिए, खाने के लिए बहुत मार्वलस यानी कि शानदार, वाह वाह करने वाला, शानदार, ठीक है, शानदार जो है क्या होना चाहिए, खाना होना चाहिए, अच्छी अच्छी फ्रॉक्स हो और अच्छी अच्छी ज्वेल्स हो यानी कि ज्वेलरी हो, ये सब चीजें की उनकी बहुत इच्छा थी, उसको ये पसंद आता था। One day her husband gave her a printed card which was an invitation to a ball party. एक दिन क्या हुआ, उनका जो हस्बैंड थे जिसका नाम था मिस्टर लॉसल, वो आए थे एक इनविटेशन कार्ड लेकर के और बोला कि मटिल्डा को कि ये देखो इनविटेशन कार्ड आया है और एक बॉल पार्टी है मेरी ऑफिस की और बहुत कम लोगों को ही इनविटेशन कार्ड मिला है, उनमें से मुझे मिला है, तो हम लोग चलेंगे, बहुत टाइम से हम कहीं बाहर भी नहीं गए, तुम्हारा मूड भी चेंज हो जाएगा, तुमको भी अच्छा लगेगा। Instead of being happy she threw away the card on the table. बजाय कि खुश होने के, इंस्टीड ऑफ यानी कि बजाय कि खुश होने के, उसने क्या किया, कार्ड उठाया और उठा के फेंक दिया। कहां पर, टेबल पर। क्यों फेंक दिया? उसको लगा कि मिस्टर लॉसन को लगा कि यार ये तो कार्ड देखकर के बहुत खुश होगी, और उसने कहा भी कि मुझे तो लगा तुम देख करके बहुत खुश होगी, लेकिन तुमने तो ऐसे कार्ड को फेंक दिया। She thought that she didn't have a proper dress for the ball and didn't want to present her poverty stricken image amid rich ladies. और उन्होंने क्या बोला, उसने कहा कि मैं जो हूँ, मेरे पास कोई अच्छी सी प्रॉपर ड्रेस नहीं है कि मैं बॉल पार्टी में जा कर के पहन पाऊँ, ऐसे मेरे पास कोई अच्छी सी ड्रेस नहीं है, और ना ही मैं ऐसा प्रेजेंट करना चाहती हूँ अपनी जो गरीबी है उसको जा कर के मैं दिखाना चाहती हूँ और बोलना चाहती हूँ कि देखो भाई है ना, जो रिच लेडीज होंगी वहां पर उनके सामने मैं अपनी गरीबी वाली जो इमेज है वो नहीं दिखाना चाहती हूँ। तो जो लॉसेल थे उसने कहा कि ऐसा क्यों सोचती हो तुम, है ना, अच्छी अच्छी ड्रेसेस पहनो, तुम्हारे पास इतनी सारी ड्रेसेस उसमें से कोई पहन लो। फिर जब उसने बोला कि मेरे पास ज्वेलरी नहीं है, तो ज्वेलरी के लिए बोला कि अच्छा ज्वेलरी नहीं है तो तुम फ्लावर्स की ज्वेलरी लगा लो, वो भी अच्छी लगेगी। तब उसने बात बोली कि मेरे को ऐसे नहीं दिखाना है कि मैं गरीबी वाली जो है उस तरह से तैयार होकर आई हूँ इतनी रिच लेडीज के पास, इतनी रिच लेडीज के सामने। तो वो कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस रहती थी, मतलब अपनी रियलिटी को वो अपना जो उसका अस्तित्व है उसको नहीं देखती थी, वो बाहरी दुनिया जो है उसके अनुसार चलती थी, अंदर की ब्यूटी को वो नहीं देखती थी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं।
मिस्टर जो लोसेल थे had to sacrifice his 400 francs uh, for the dress which he had saved to buy a gun for hunting. अब जब मिसेस लॉसल ने ऐसी बात बोली तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है तो बताओ ना। जब उन्होंने बोला कि मेरे पास कपड़े नहीं है, ड्रेस नहीं अच्छी, तो उसने कहा अच्छा ठीक है तो ड्रेस कितने तक की आ जाएगी? तो कहा अराउंड 400 फ्रैंक्स तक आ जाएगी, फ्रैंक्स वहाँ की करेंसी है, तो बोला 400 फ्रैंक्स तक आ जाएगी। तो मिस्टर लॉसल ने सोचा कि कोई बात नहीं, मेरे, मैंने जो पैसे सेव किए थे, उन्होंने पैसे सेव किए थे फॉर गन के लिए, ठीक है, बाय अ गन, कि वो क्या करने जाएँगे, हंटिंग करने जाएँगे विद, विद उनके फ्रेंड्स के साथ, विद हिज फ्रेंड्स। तो उन्होंने ये सोचा कि मैं अपने फ्रेंड्स के साथ जो है जाकर के हंटिंग करूँगा। उसके लिए उन्होंने 400 फ्रैंक्स जो है अपने पास सेव रखे थे। बट जब उन्होंने मट-, उन्होंने ये सुना कि मटिल्डा को भी ड्रेस चाहिए, तो फिर उन्होंने अपने 400 जो फ्रैंक्स है वो सेक्रीफाइस कर लिए उसके लिए, और उसको कहा कि जाओ इससे एक अच्छी सी ड्रेस ले आओ जो तुम पार्टी में पहन पाओ, ठीक है। अब ड्रेस का तो काम हो गया, अब बॉल पार्टी का जिस दिन टाइम आने वाला था तो फिर से मटिल्डा का मूड ऑफ हो गया। तो अब लॉसल ने कहा कि अब क्या हो गया, अब तो तुम्हारे पास ड्रेस भी है, अब क्यों परेशान हो रही हो? तो बोला कि मेरे पास ड्रेस तो है लेकिन पहनने के लिए मेरे पास ज्वेलरी नहीं है, मैं ज्वेलरी क्या पहनूँगी। अब ज्वेलरी के लिए तो उसके पास पैसे ही नहीं थे कि वो ज्वेलरी लेकर के उसको दे कि ले भाई ये पहन लो। The day of the ball came near, वही कि बॉल पार्टी का दिन जो है वो नजदीक आ गया था। But Matilda put forward another demand, अब वो एक और डिमांड करने लगी, and wanted to wear a necklace at the ball. और उन्होंने कहा, उसने कहा कि मेरे पास कुछ ज्वेलरी नहीं है, मेरे पास कोई नेक पीस नहीं है कि मैं उसको जाकर के बॉल पार्टी में पहन पाऊँ और मैं थोड़ी सी अच्छी लग पाऊँ। तो इस तरह से बोला, तो वो चीज नहीं हो पाई। तो उसने क्या किया, मिस्टर लॉसल जो है उन्होंने सजेस्ट किया that she could borrow jewels from her rich friend madam Forestier. और उन्होंने बोला, जो ल-, मिस्टर लॉसल थे उन्होंने कहा कि अरे तुम एक काम कर सकती हो ना, तुम, अ, अपनी जो फ्रेंड है तुम्हारे जो बहुत अच्छी रिच फ्रेंड है जिसका नाम था मैडम फॉरेस्टियर्स, उससे जाकर के तुम उसका नेकलेस बोरो कर लो, वहाँ से तुम उधार ले लो, बोरो करके पहन लो और तुम्हारा भी काम हो जाएगा। हम लोग भी ऐसे करते हैं, कोई चीज़ किसी की अच्छी लगती है तो हम एक दिन के लिए बोरो कर लेते हैं कि यार ये पार्टी में पहन के जानी है, फिर दे देते हैं। तो ऐसा ही उसके हस्बैंड ने भी उसको सजेस्ट किया। जब ये सजेस्ट किया तो फिर मटिल्डा बहुत खुशी से चिल्लाई, बोले अरे हाँ मैं तो भूल ही गई, उसको भी तो मैं जा, उसके पास जा सकती हूँ। तो फिर वो उससे मांगने गई। मिसेस फॉरेस्टियर जो है placed her box of jewels before Matilda to choose and she chose a superb diamond necklace. और उसने क्या किया, मिस्टर फॉरेस्टियर जो उसने बहुत सारे उसको नेकलेस दिखाए, बहुत सारी ज्वेलरी दिखाई, लेकिन उसको कोई भी ज्वेलरी समझ में नहीं आई। फिर फाइनली उसको एक डायमंड नेकलेस जो है वो जब उसने देखा तो बहुत ही सुपर्ब डायमंड नेकलेस था, वो उसको बहुत अच्छा लगा। उसने कहा कि मैं जो हूँ ये पहन सकती हूँ, तो उसने कहा हाँ हाँ पहन ले, कोई बात नहीं, ले जा भले पहन ले। तो उसकी फ्रेंड ने उसको दे दिया पहनने के लिए, ठीक है।
On the day of the ball, जब वो बॉल वाला दिन आया, Mrs Loisel was a great success and looked very beautiful, elegant and graceful. और मिसेस लॉसेल जो है उस बॉल वाले दिन अपनी चीज में बिल्कुल सक्सेस हो गई। क्यों? क्योंकि उनके पास अच्छा सा ड्रेस भी था, उनके पास एक बहुत ही प्यारा सा नेकलेस भी था और उसको पहन के वो पार्टी में सबसे ज्यादा क्या लग रही थी, ब्यूटीफुल लग रही थी, एलिगेंट लग रही थी और ग्रेसफुल लग रही थी। मतलब देखते ही मन को भा जाए ऐसी लग रही थी। और सभी लोग वहां पे जितने भी पार्टी में लोग थे वो सब उनको देख रहे थे। तो मटिल्डा इससे पहले कभी भी ऐसा उसने फील नहीं किया था कि कोई उस, क्योंकि वो हर बार दिल से यही चाहती थी कि मैं बहुत खूबसूरत दिखूं, अच्छे अच्छे कपड़े पहनूं, लोग मुझे देखें, मेरे बारे में बात करें, मेरे से बात करें, सब लोग मेरे पास आए बात करने के लिए। इस तरह का उसका हमेशा अंदर से यही होता था। और आज उसका वो दिन जो था वो बेस्ट दिन था उसके लिए कि उसके साथ ये सारी चीजें हो रही थी। जब हम कभी न्यू ड्रेस पहनते हैं, हम जिस दिन अच्छे से रेडी होके आते हैं, उस दिन हमारा कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बहुत ही अलग होता है। हमारे बोलने में, हमारे चलने में, हमारे बात करने में, हमारे हर एक चीज में एक अलग ही एहसास दिखता है। तो बिल्कुल अगर आप अच्छा ड्रेसअप होते हो तो उसका फील आपके आसपास दिख जाता है कि हाँ आज ये अच्छा लग रहा है। जिस दिन हम थोड़ा सा ऐसे डल से होते हैं, हम साइड में बैठे रहते हैं, किसी से बात तक भी नहीं करते, किसी से इतना ज्यादा बोलते भी नहीं। लेकिन जिस दिन हम अच्छा ड्रेस पहनते हैं, मान लो आप पार्टी में कहीं गए हो, पार्टी में आप घर से ये सोच के गए थे कि मैं अच्छी लग रही हूँ, मैं बढ़िया लग रही हूँ, मस्त लग रही हूँ, लेकिन जैसे ही पार्टी में आप पहुंचे तो आपने देखा कि आपकी फ्रेंड आपसे अच्छी रेडी लग रही है और आपसे ज्यादा अच्छी लग रही है और सब लोग तारीफ भी कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमारा कॉन्फिडेंस ऐसा हो जाता है कि थोड़ा सा पीछे हो जाते हैं। और वहीं दूसरी तरफ अगर आप बहुत अच्छे से रेडी होकर जाते हो तो सामने से हर कोई बोलेगा अरे तुम बहुत अच्छी लग रही हो, बहुत अच्छी लग रही हो, और आपको खुद को भी फील होने लग ही जाता है कि हाँ मैं इन सबसे थोड़ी ठीक ठाक लग रही हूँ। और वो वाली चीज जो है उससे हम बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट होकर सामने से बात करने लग जाते हैं, हर जगह पे हम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट दिखने लग जाते हैं। तो वही चीज इसके साथ हो रही थी, किसके साथ? मटिल्डा के साथ। आगे, she attracted the attention of many men who wanted to be the introduce to her. और वो अट्रैक्ट होने लगी बहुत ज्यादा, मतलब बहुत सारे मैन जो है उससे अट्रैक्ट होने लगे और सभी लोग जो हैं वो अपने आप को उससे इंट्रोड्यूस करवाने में लगे हुए थे कि भाई हम भी अपने आप को इंट्रोड्यूस कराएं कि भाई मैं ये हूँ, मैं ये हूँ, मैं ये हूँ, मैं हूँ। तो ये सारी चीजें जो हैं मटिल्डा के साथ हो रही थी और मटिल्डा इस चीज को बहुत इंजॉय कर रही थी। Returning from the party, she wanted to have a final view of herself in her glory in the mirror. अब जब वो घर आए, पार्टी से घूम फिर के जब घर आए, तो घर आकर के उसने अपने आप को कहा कि अब फाइनल एक बार और अपने आप को इस रूप में देख लेती हूँ, ताकि कल जो है मैं नेकलेस फिर रिटर्न कर दूंगी तो फिर मुझे तो वो नेकलेस मिलेगा नहीं पहनने को, तो एक बार फिर मैं अपने आप को मिरर में देख लेती हूँ कि मैं कितनी प्यारी, कितनी ग्लोरी लग रही हूँ, कितनी अच्छी लग रही हूँ। तो इस चीज को देखने के लिए वो मिरर के सामने गई। जैसे ही वो मिरर के सामने गई क्या हुआ, suddenly she uttered a cry as the necklace was not around her neck. और अचानक से जैसे ही वो मिरर के सामने गई और जैसे उसने अपना जो उसको पहना हुआ था स्कार्फ उसको उसने हटाया तो वो बहुत जोर से चिल्लाई, ठीक है। और चिल्लाई क्यों? क्योंकि नेकलेस जो था वो उसके नेक में नहीं था, नेकलेस जो है कहीं गिर गया था, कहीं मिस हो गया था। Mister Loisel went, uh, went out in the night in search of the lost necklace. He went to the police cab office and put as put an advertisement in the paper. अब मिस्टर लॉसेल जो है वो उन्होंने सोचा कि अब नेकलेस कहाँ कहाँ जा सकता है, तो पूरी नाइट वो रास्ते में ढूंढते रहे। जिस कैब में वो आए थे उस कैब वाले को उन्होंने कॉल करके पूछा, पुलिस में वो गए और उन्होंने एडवर्टाइजमेंट भी दिया पेपर में कि भाई इस टाइप का जो नेकलेस है कहीं पर किसी को मिले तो प्लीज देना, क्योंकि वो डायमंड का नेकलेस था। तो इस चीज को उसने बहुत लाइटली नहीं लिया, क्योंकि डायमंड नेकलेस तो भाई, अ, मिस-, मिसेस फॉरेस्टियर्स को तो देना ही था ना, रिटर्न तो करना ही था। अब मिल नहीं रहा था तो दोनों परेशान हो गए, बहुत उन्होंने ट्राई किया लेकिन नहीं मिला। At the end of the week they lost all hopes and it was decided to buy a new necklace similar to the lost one. और फाइनली एक हफ्ता बीत गया और नेकलेस तभी भी नहीं मिला। एंड then they decided, उन्होंने क्या डिसाइड किया, to buy a new necklace. उन्होंने डिसाइड किया कि हमें एक न्यू नेकलेस परचेज करना होगा similar to the lost one, जो सिमिलर जैसा था उसी के जैसा नया दूसरा हमको बनवा के देना पड़ेगा। अब नेकलेस किसी का खो गया है डायमंड का, और डायमंड का नेकलेस रीपे करना है, फिर से उसको बनवा के देना है, तो this is the big thing, वो बहुत बड़ी चीज थी। और वो भी किन के लिए, मिस्टर लॉसेल और मिसेस लॉसेल के लिए, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा सिंपल फैमिली के थे, बहुत ही लिमिटेड उनके पास जो थे सोर्सेज थे अपनी अर्निंग करने के लिए, और वो उस चीज को कैसे रीपे करेंगे ये बहुत बड़ा चैलेंज था। क्या हुआ अब देखो, the similar diamond necklace that could replace the lost one valued 36,000 francs. जो सिमिलर डायमंड जो था नेकलेस दैट कुड रिप्लेस करना था, जिसको रिप्लेस करना था किससे, लॉस्ट से, उसकी वैल्यू थी 36,000 फ्रैंक्स। जहां उसने 400 फ्रैंक्स जो है वो इकट्ठे करने में, अपनी गन को इकट्ठे, अपनी गन खरीदने के लिए उसको इकट्ठे करने में इतना टाइम लगा दिया, तो सोचो 36,000 वो कैसे कलेक्ट करेगा। चलिए ठीक है, मिस्टर लॉसेल के पास क्या थे, 18,000 फ्रैंक्स जो थे वो पड़े थे, but had to borrow the rest of the money, लेकिन बाकी के जो पैसे थे वो उनको उधार लेने पड़े, बोरो मतलब कि उधार लेने पड़े। ठीक है, लिख देती हूं मैं। आगे बात करते हैं, अब ये सारी चीजें हुई तो क्या करेंगे, करना तो पड़ेगा, अब नेकलेस तो देना है, पैसे तो देने पड़ेंगे। The new diamond necklace which was the exactly the same as the old one was given to the Madame Forestier. और जो नया नेकलेस जो है वो डायमंड नेकलेस जो कि पुराने वाले के जैसा ही था वो दिया गया किसको, मैडम फॉरेस्टियर्स को। लेकिन तब तक जब तक उसने रिटर्न करे तब तक मिस्टर लॉसेल ने उसे बोला था मटिल्डा को कि मैडम को बोल, जो तुम्हारी फ्रेंड है उसको बोल दो कि उसका हुक टूट गया है तो हुक बनवा के देंगे। तो तब तक उन्होंने नया नेकलेस बनवाने के लिए टाइम ले लिया था।
चलिए, they had to work hard and lead a miserable life to pay off the debts. और उन्होंने इसके लिए बहुत ज्यादा वर्क हार्ड किया, ठीक है। उन्होंने क्या-क्या वर्क हार्ड किया, क्योंकि उनको ये जो, ये जो चीज घटित हुई थी उनके साथ, ये जो दयनीय चीज घटित हुई थी, उस चीज से बाहर निकलने के लिए उनको बहुत कुछ करना पड़ा, बहुत सारी चीजों का उनको सेक्रीफाइस करना पड़ा। क्या-क्या किया उन्होंने? They sent away the maid, उन्होंने मेड को निकाल दिया, ठीक है। And, uh, and rented some rooms in the attic, और उन्होंने जो उनके घर थे उसमें कुछ जो रूम्स थे उन्होंने उसको रेंट पे दे दिया। मिसेस लॉसेल वॉश डिशेस, जहां पर उनकी मेड आती थी सब काम करने के लिए, अब वो खुद जो है बर्तन धोने लगी, कपड़े धोने लगी। Lived like an ordinary woman, और रहने लगी बिल्कुल सामान्य महिलाओं की तरह, जैसे सामान्य महिलाएं जो होती हैं उनकी तरह वो भी रहने लगी। सामान्य महिला मीन्स कि घरेलू टाइप की जो लेडीज होती हैं, जो सारा काम करती हैं, झाड़ू बर्तन पोछा कर, ये सब चीजें करती हैं। अ, जो पहले मेड होती थी वो मेड सारा काम करती थी, लेकिन अब वो खुद एक काम करने लगी थी, पानी भर के लाती थी, ये सारे काम जो है अब वो खुद करने लगी। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि उन्होंने कैसे रीपे किया था, ये बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप से आ सकता है कि उन्होंने नेकलेस के लिए क्या-क्या हार्डवर्क किया, कैसे उसने, अ, डायमंड नेकलेस को उन्होंने रीपे किया, क्या-क्या उन्होंने मिस किया, तो क्या-क्या किया भाई, हार्डवर्क किया और बहुत ज़्यादा मिजरेबल पे किया अपनी लाइफ के जो भी चीज़ें थी। उन्होंने मेड को निकाल दिया, sent away the maid and rented some rooms, ऐसे लिख सकते हो। Loisel wash the dishes, clothes, lived like a ordinary woman, ठीक है। आगे देखते हैं, मिस्टर लॉसेल जो है वो भी कुछ कुछ करने लगे। उन्होंने क्या किया, worked at some merchants in the evening. अब वो क्या करते थे, पहले तो सिर्फ जो काम करके आते थे घर पे आके बैठते थे, अब वो इवनिंग में भी कुछ मर्चेंट्स जो हैं, कुछ व्यापारी जो हैं उनके काम करने लगे। And did copying work at 5 sous a page, और क्या करने लगे, और पेपर्स जो हैं उनको कॉपी करने लगे, कितने, 5 सोज, ये भी एक करेंसी है, 5 सोज में एक पेज, एक पेज जो है उसको कॉपी करने लगे। तो ये एक्स्ट्रा उन्होंने काम करना शुरू किया। क्या क्या किया, वर्क किया, कुछ सम, अ, मर्चेंट्स जो है उनके लिए काम करते थे इन द इवनिंग, और कुछ कॉपी करते थे काम, कुछ भी कॉपी करना होता था उसके लिए 5 सोज पेज जो है एक पेज के लेते थे। It took a period of the 10 years, और ये सब करने में उनको कितना टाइम लग गया, 10 साल लग गए जो कर्जा था उसको उतारने में। To pay off the debts completely and the necklace had completely change their life. और इस चीज को जो उनका जो उधार था, जो उनकी डिबेट्स थी, उनको कंप्लीट करने में उनको कितने टाइम लग गया, 10 इयर्स लग गए। एंड the necklace had, जो नेकलेस था उन्होंने इनकी पूरी तरह से क्या कर दिया था, इनका पूरा जीवन जो है पूरी तरीके से चेंज कर दिया था। इनके जो 10 साल थे वो बहुत ही हार्ड निकले, एक एक पैसा जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के उन्होंने उस नेकलेस की भरपाई की।
On day when Madame Forestier met Mrs. Loisel, she couldn't recognize her because she had changed so badly. एक दिन क्या हुआ, मैडम जो फॉरेस्टियर जो थी वो मिलती हैं किससे, मिसेस लॉसेल से मिलती हैं। जब मिसेस लॉसेल से मिलती हैं तो वो उसको पहचानती नहीं, क्योंकि मैडम मटिल्डा जो है, मटिल्डा जो है वो एकदम से देखती है कि ये तो मैडम फॉरेस्टियर्स है, इनसे जाके मिलती हूँ, अब किस चीज़ का डर, अब तो मैंने इनके पैसे जो हैं, नेकलेस जो है वो वाली तो मैंने पैसे भी चुका दिए, और इनको बताऊं तो सही सच्चाई कि इनके नेकलेस की वजह से मेरी पूरी ज़िंदगी जो है चेंज हो चुकी है। तो वो गई थी इनको बताने के लिए और बोले अब क्यों डरूं, अब तो नेकलेस भी दे तो मैंने दे दिया और उसका पैसा भी मैंने चुका ही दिया पूरा, तो अब किस चीज़ का डर, अब जाके उनको बता सकती हूँ कि ऐसा ऐसा हुआ था, नेकलेस खो गया था, मैंने आपको उसकी जगह नया नेकलेस दिया है। तो गई, तो जैसे ही गई तो फॉरेस्टर जो थी वो उसको पहचानी नहीं, और पहचानी नहीं, बोला कि तुम जो हो बिल्कुल ही चेंज हो चुकी हो, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा उसके वाइट हेयर हो चुके थे, ड्रेस उसका बहुत ही, अ, बहुत ही बैडली हो रखा था और बहुत ही ओल्ड दिख रही थी, पहचान में नहीं आ रही थी, तो बहुत ही ज़्यादा चेंज हो गई थी। तो मैडम फॉरेस्टियर्स ने उसको पहचाना नहीं। मिसेस लोसेल ने कहा, told the whole story and also the fact that her necklace was responsible for this miserable condition. और मिसेस लोसेल जो हैं उन्होंने क्या किया, उनको पूरी कहानी बताई वो सारे नेकलेस गुम होने की, और कहा कि तुम्हारे इस नेकलेस की वजह से, तुम्हारे नेकलेस की वजह से हमें है ना मेरी ये कंडीशन हो गई है, इस तरह हमारी बहुत ही मिजरेबल मतलब बहुत ही भयानक कंडीशन हो गई है, हम बिल्कुल ही परेशान हो चुके हैं 10 सालों से, जस्ट because this necklace. फिर आगे क्या होता है, madam Forestier was touched and said, mister Forest जो मैडम फॉरेस्टियर जो थी उनको ये बात टच हो जाती है, मतलब दिल को छू जाती है। टच मतलब ऐसा नहीं कि टच हो जाती है, टच मतलब कि दिल को छू जाती है। ओ my poor Matilda, mine diamond were were false. और उन्होंने मैडम फॉरेस्टियर्स ने एक बहुत ही बड़ा बम फेंका, और वो क्या बम फेंका, उन्होंने बोल दिया कि भाई मेरी प्यारी मटिल्डा, वो जो मेरा था ना वो तो फॉल्स था, वो तो नकली डायमंड नेकलेस था। They were not worth over 500 francs. और उन्होंने बोला कि उसकी मात्र कीमत सिर्फ और सिर्फ कितनी हो सकती है, 500 फ्रैंक्स हो सकती है, इससे ज्यादा नहीं हो सकती। तो यहाँ पर ये चैप्टर कंप्लीट हो गया, और ये चैप्टर कहीं ना कहीं अधूरा भी लगा मुझे कि, कि उसने फिर उसको रिटर्न किया नेकलेस या नहीं किया, उसको वापस दिया कि नहीं दिया, बट ये तो चैप्टर में पता नहीं चला हमें, लेकिन स्टोरी यहीं पर ही कंप्लीट हो गई। तो अब यहाँ पे बताओ क्या चीज की आपको कमी लगी। कमी मेरे को ये लगी, जैसे मुझे ऐसा लगता है कि इसमें एक चीज जो थी मिस हुई ये थी कि मटिल्डा को मैडम फॉरेस्टियर्स को बता देना चाहिए था कि भाई मेरी जो ये चीज, जो आपकी ये चीज है वो मुझसे गुम हो गई है, अब मुझे नहीं मिल रही है, तो मैं आपको धीरे धीरे करके पे कर दूंगी। ऐसा उसको करना चाहिए था, क्योंकि अगर वो ऐसा करती तो शायद उसके जो 10 साल थे वो बच जाते इतने हार्ड वर्क में, शायद वो 5-6 महीने में इसको रीपे कर देते और उनका इतना ज्यादा ये जो उन्होंने इतना ज़्यादा जो दुख जो सहा था वो नहीं सहते। तो कभी भी अगर यहाँ से हमको लेसन सीखने को मिले तो लेसन यही सीखने को मिलता है कि हमें कभी भी कोई गलती हो जाती है तो उसको छुपाना नहीं चाहिए, उसको बता देना चाहिए। हो सकता है हमारी गलती जो है वो उतनी बड़ी ना हो जितना हम सोच रहे हैं, ठीक है। प्लस हमको एक और भी लेसन मिलता है कि अपनी रियलिटी को देखना चाहिए, आपका एग्जिस्टेंस क्या है उस चीज को आपको बिलीव करना चाहिए, उस पर आपको रहना चाहिए, ना कि लोगों को शो ऑफ करने के लिए आप नई नई चीजें करो। कि जैसे आपको भी अगर लगता है कि अरे यार मेरे पास सोने के कंगन नहीं है, मेरे पास इयररिंग्स नहीं है, मैं तो इसका लेके जाऊंगी, शादी में जाऊंगी तो इसका पहन लूंगी, आप पहन लोगे, चार लोग आपकी तारीफ भी कर लेंगे, लेकिन गलती से अगर वो मिस हो गया, कहीं गुम हो गया, तो उसका हर्जाना बहुत बड़ा हो जाता है हमारे लिए, क्योंकि नहीं अफोर्ड कर पाए थे तभी हम किसी और का लेके गए और किसी और का ले गए, अब उसको फिर से उसको रीपे करना होगा, तो वो हमारे लिए बहुत बड़ी बात हो जाती है। वो हमारे लिए एक भरपाई अलग, एक हम खुद के शौक के लिए लें वो अलग चीज़ होती है, उसके लिए हम धीरे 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 जोड़ते हैं फिर लेते हैं। एक हमको किसी की भरपाई करके देनी है तो उसका गिल्ट भी होता है, प्लस वो करके भी देना होता है, ये दो चीज़ हो जाती है। तो हमको अपनी रियलिटी में रहना चाहिए, जो है जितना है जैसा है उसी के साथ अपने आप को प्रेजेंट करना चाहिए, ना कि फॉल्स अपनी एक इमेज दिखानी चाहिए कि मेरे पास ये है। तो वही चीज मटिल्डा ने की थी, लेकिन मटिल्डा को यहाँ से एक लेसन भी मिल गया। क्लियर? चलिए देखते हैं कैरेक्टर स्केच की क्या क्या कैरेक्टर स्केच है। फर्स्ट मेन हमारी मटिल्डा, और उसी के बारे में हम देखेंगे। मटिल्डा जो थी बहुत ही प्रिटी यंग लेडी थी, ठीक है। She wanted to lead a rich and luxurious life. वो कैसी चाहती थी? वो चाहती थी मैं रिच रहूं और बहुत ही लाजवाब शानदार ठाट बाट वाली जो है लाइफ वो जीऊं। But she has born in a humble family, लेकिन वो बहुत ही हम्बल फैमिली, दयालु फैमिली में पैदा हुई थी। And had to marry an ordinary man, और उसकी जो शादी भी हुई थी वो भी एक सामान्य आदमी से हुई थी, कोई ऐसा बिजनेसमैन या कोई ऐसा बिल्कुल मर्चेंट टाइप का व्यक्ति नहीं था। She felt sad about her petty economy and the social status. वो अपने लिए बहुत ही ज्यादा दुखी थी, अपनी जो जो उसकी इकोनॉमी, जो उसकी जो पैसे, जो उसकी गृहस्थी थी उसके बारे में, और उसका जो सोशल स्टेट, स्टेटस था यानी कि सामाजिक स्थिति जो थी उसके बारे में वो बहुत ज्यादा इकोनॉमिक मतलब कि आर्थिक स्थिति, ठीक है।
आर्थिक स्थिति उसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी नहीं थी और उसका जो समाज से रिलेटेड जो स्टेटस था वो भी ठीक ठाक ही था, इतना ज़्यादा अच्छा नहीं था। When Matilda got an invitation to a ball, जब मटिल्डा को एक इनविटेशन मिलता है बॉल के लिए, बॉल मतलब खेलने वाला बॉल नहीं, बॉल पार्टी होती है, ठीक है। She wanted to pretend as a rich woman, तो वहां पर वो कैसे प्रिटेंड करती है, अपने आप को रिच प्रिटेंड करना चाहती है। She gave into a vanity, और वो फिर क्या करती है, वो बोलती है कि मुझे जो है एक क्या चाहिए, मुझे एक अच्छी सी ड्रेस चाहिए, और उस चीज के लिए वो डिमांड करती है। नेक्स्ट क्या है, she disregarded the advice of her good husband. वो डिसरिगार्डेड करती है जो भी उसके हस्बैंड उसको एडवाइस देते हैं कि भाई फूलों की ज्वेलरी पहन लो और तुम्हारे पास जो इतनी सारी ड्रेसेस है उसमें से कोई पहन लो, अच्छी होती है वो भी ड्रेसेस, लेकिन उसने हर चीज के लिए बोल दिया नहीं। She was a woman who sought the praise, वो ऐसी वुमन थी जो कि किसकी थी, प्रशंसा की भूखी थी, है ना, और एडमायरेशन ऑफ अदर, और लोगों के द्वारा प्रशंसा, प्रशंसा होना, ये सब चीजें उसको अच्छी लगती थी, इस सब चीजों से वो बहुत ज्यादा अट्रैक्ट होती थी। She felt very happy, वो बहुत खुश होती है जब मैन जो है उसको अप्रिशिएटेड करते हैं, उसकी, उसकी तारीफ करते हैं, उसकी ब्यूटी की और उसके ग्रेस की एट द डांस बॉल, जब वो डांस कर रही होती है तब उसकी तारीफ करते हैं तो वो बहुत ज्यादा खुश होती है। Matilda was a woman, Matilda ऐसे वुमन थी जो कि लैकिंग विजडम, जिसके अंदर बुद्धि की और प्रूडेंस, प्रूडेंस मतलब होता है विवेक की कमी थी। विवेक मतलब क्या होता है, विवेक मीन्स कि कुछ सोचने समझने की शक्ति की, हाँ ये सही है, ये सही है, नहीं है, तो विवेक की कमी थी और विजडम यानी कि बुद्धि की कमी थी। Just to show off a day at the ball, सिर्फ और सिर्फ वो शो ऑफ करने के लिए, बॉल पार्टी में शो ऑफ करने के लिए वो क्या कर देती है, जो नेकलेस जो उसने बोरो किया था उसको वो खो देती है, ठीक है। अब जब खो देती है तो उसको रीपे तो करना ही पड़ेगा। This led to enormous suffering for her and her husband for a number of years, और इसकी वजह से वो बहुत बड़ी, है ना, एनॉर्मस मतलब होता है बड़ी, बहुत बड़ी परेशानी से गुजरती है और उसका जो हस्बैंड होता है वो भी, her husband for a number of years, वो और उसकी हस्बैंड जो है बहुत बड़ी प्रॉब्लम से इन बहुत सालों तक जो है गुजरते हैं। She did not understand the importance of living within one means, वो नहीं समझ पाती है किसकी इंपॉर्टेंस, नहीं समझ पाती है जीने की वन मीन्स, मतलब तब तक वो नहीं समझ, उसके बाद जाकर के उसको समझ में आता है जिंदगी क्या है, कि अपनी रियलिटी में जीना चाहिए। नेक्स्ट आता है मिस्टर लॉसेल, जो कि उनके हस्बैंड थे, बहुत ही सपोर्टिव हस्बैंड थे वो। Mister Loisel is a simple man working as a clerk.
बहुत ही सिंपल मैन थे और किस क्या काम करते थे, एज अ क्लर्क का काम करते थे। He loves his wife, वो अपनी वाइफ से बहुत प्यार करते थे। And does everything to, uh, to make her happy, और हर वो कोशिश करते थे ताकि वो हैप्पी हो सके, इस चीज की वो भरपूर कोशिश करते थे। He wants to live within his means, वो उसके साथ रहते थे बिना किसी मतलब के, मतलब उनको अच्छा लगता था उनके साथ रहना, उनके साथ, अ, प्यार से रहना, ना कि वो किसी मतलब से रहते थे कि हाँ मटिल्डा इतनी अच्छी है, खूबसूरत है, इसलिए वो उसके साथ रहते थे। वो उससे रियल लव करते थे। He gets an invitation to a ball with his party, वो उनको मिलता है एक इन्विटेशन बॉल पार्टी में जाने का अपनी वाइफ के साथ। When his wife wants a costly necklace, जब उसकी वाइफ जो है एक कॉस्टली नेकलेस की डिमांड करती है तो वो सजेस्ट करता है कि she should बोरो, उसको बोरो करना चाहिए एक नेकलेस कहाँ से, फ्रॉम उसकी रिच फ्रेंड जिसका नाम था madam Forestier. When Matilda loses her necklace, जब मटिल्डा अपना नेकलेस लॉस कर देती है, he uses his hard earned savings to buy a new necklace. तो वो क्या करते हैं, अपनी जो हार्ड सेविंग्स जो उसने सेव कर रखी थी 18,000 फ्रैंक्स, वो मटिल्डा को दे देते हैं, किसके लिए, न्यू नेकलेस खरीदने के लिए। और क्या करते हैं, और भी बहुत सारे काम करते हैं। She start working very hard to repay the debt that had incurred, जो उन्होंने उधार लिया था उसको चुकाने के लिए बहुत ज्यादा हार्ड वर्क करते हैं। Mister Loisel is a ready to make enormous sacrifices, बहुत विशाल सेक्रीफाइसेस करते हैं टू मेंटेन his family, अपनी फैमिली को मेंटेन करने के लिए बहुत सारे बड़े-बड़े सेक्रीफाइसेस, बहुत बड़े-बड़े त्याग करते हैं। सेक्रीफाइस मतलब होता है त्याग करना, बहुत बड़े-बड़े त्याग करते हैं। He is a man who believes in living a life within one mean, one's means. वो किस चीज पे बिलीव करते थे कि अगर हमें लाइफ में जीना है तो किसी बिना मतलब के जीना चाहिए, मतलब ऐसे कोई इच्छाएँ रखकर लाइफ में नहीं जीना चाहिए, बस लाइफ को जीना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए मतलब ही दुनिया नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्यवश क्या हुआ, because he is lenient towards his wife he has to undergo much suffering. और इसका कारण सिर्फ और सिर्फ क्या था कि वो बहुत ही ज्यादा लीनिएंट थे। लीनिएंट मतलब कि उदार थे, दयालु थे, ठीक है। लीनिएंट मतलब होता है दयालु, बहुत ही जा-, दयालु थे किसकी तरफ, अपनी वाइफ की तरफ, टूवर्ड्स मतलब की तरफ, अपनी वाइफ की तरफ बहुत ही ज्यादा दयालु थे। और इसी की वजह से वो अंडरगो मतलब कि गुजरे, अंडरगो मतलब होता है गुजरना, गुजरे किस चीज से, बहुत ज्यादा कष्टों से, सफरिंग मतलब होता है कष्टों से, ठीक है, तो बहुत ज्यादा कष्टों से वो गुजरे। नेक्स्ट आगे देखते हैं, नेक्स्ट कौन है, हमारे आंसर राइटिंग है। और फर्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, how can you say that Loisel was a simple man and he loved his wife. आप कैसे कह सकते हैं कि लॉसेल जो है बहुत ही सिंपल मैन थे और प्यार करते थे अपनी वाइफ से। तो भाई देखो इसका आंसर अभी अभी जस्ट आपने मिस्टर लॉसेल का जो कैरेक्टर स्केच है उसमें भी देख लिया कि वो बहुत ही सिंपल मैन थे, एक सिंपल क्लर्क थे और अपनी वाइफ से बहुत ज्यादा प्यार करते थे। और जब उनको अपनी वाइफ के लिए और जब उनको अपनी वाइफ के लिए इनविटेशन कार्ड मिलता है तो वो लेके जाते हैं। और जब वो मिस्टर लॉस, मिस लॉसल जो है, जो क्या करती है, नेकलेस को मिस कर देती हैं, लॉस कर देती हैं, तो वो उनको हेल्प करते हैं उसको फिर से लाने में, ठीक है। तो आप चाहो तो यहीं से आंसर देख लो, यही वाला आंसर आप इसमें लिख सकते हो कि यहाँ से कहाँ कहाँ से लिख सकते हो। Mister Loisel is a simple man working as a clerk, he loves his wife and does everything to make her happy, ठीक है। ये तीन लाइन तो यहाँ से लिख ही लेना, मैंने को नहीं पता था कि वहाँ क्वेश्चन ये लिख सकते थे, तो आंसर आप यहाँ से लिख सकते हो ना। नेक्स्ट आप क्या लिखोगे, और इसके बाद आप लिख सकते हो, हाँ यहाँ से लिख देना, when Matilda loses her necklace he uses his hard earned saving to buy a new necklace. तो वो न्यू नेकलेस बाय करने में उनकी बहुत ज्यादा हेल्प करता है। He start hard working very hard to repay the debt that he had incurred, ठीक है, ये लिख सकते हो। और वो क्या करते थे, he is a man who living, who believes in living with life within one's means, ठीक है, ये लाइन भी आप लिख सकते हो। और इस तरह से आप फर्स्ट आंसर जो है कंप्लीट यहाँ से लिख लेना, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम next question, how did Loisel repay for the lost necklace. Loisel जो है वो कैसे रीपे करती हैं इस नेकलेस के लिए, तो मेड को निकाल देती हैं, रूम रेंट पे दे देती हैं, खुद काम करती हैं, ये सब चीजें करती हैं। तो कैसे करती हैं, Mrs Loisel, Mrs Loisel sent away the maids, ठीक है, और क्या करती हैं, she rented the rooms, Mrs. Loisel washed dishes, clothes and live like an ordinary woman, ठीक है। और मिस्टर लॉसेल भी कुछ कुछ करते हैं, तो मिस्टर लॉसेल क्या करते हैं, मिस्टर लॉसेल, मिस्टर लॉसेल क्या करते हैं, डिड एक्स्ट्रा वर्क, ठीक है, इन द इवनिंग, ठीक है, extra work in the evening He copying, he copying one page, one page five source. ठीक है, इस तरह से आप इस आंसर को लिख सकते हो कि क्या-क्या दोनों ने किया था, कि बहुत ज़्यादा हार्डवर्क किया था और सारा जो है इन सब, इन सबको पे करने में उनको कितना टाइम लग गया था, टेन इयर्स लग गए थे। तो इस लिख देना in this way, in this way they repay for the lost necklace. ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन है, what changes do you find in Matilda after ten years. तो मटिल्डा कैसे दिखती है, बहुत ही ओल्ड दिखती है, है ना, उसके ड्रेस जो है प्रॉपर नहीं दिखती है, ऑर्डिनरी वुमेन की तरह दिखती है। तो लिख देना इसको आंसर को, when Matilda, when Matilda met Madam Forestier, Madam, when Matilda met Madam Forestier, she looked very old and poor. Her hair was white and she looked like an ordinary woman. ठीक है, और भी क्या लिख सकते हो, what changes do you find in the Matilda after ten years. और भी लिख सकते हो कि ये चीज़ें हुई थी, और जब उनके हस-, उसका हस्बैंड जो है जब ऑफिस चला जाता था तो वो अपनी मिरर में अपने आप को देख के अपनी ब्यूटी के बारे में और उस बॉल बॉम के बारे में याद करती थी। When her husband go to office, she sat on front of mirror mirror and thought, है ना, and and thought that night that night and her beauty. अब ये मैंने एक्स्ट्रा लिख दिया है कि वो जब उसके हस्बैंड चले जाते थे तो ये ये सारी चीज़ें करती, क्योंकि टेन ईयर्स के बाद ये सारे चेंजेस भी आए थे। तो आप इस तरह से अपने आंसर में और चीज़ें ऐड कर सकते हो। यहीं पर ही हमारा ये चैप्टर जो है कंप्लीट होता है। So thank you so much. और आपको ऐसे ही प्रैक्टिस करनी है आंसर राइटिंग की, जिससे आप एक लर्निंग भी कर सके और पता भी चल सके आप क्या आंसर में क्या-क्या ऐड कर सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, जहां पर हम करेंगे हमारा नेक्स्ट चैप्टर, और कुछ ही दो तीन चैप्टर के बाद हमारा ये फुटप्रिंट विदाउट फीट जो है ये भी बुक कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद हम स्टार्ट कर देंगे हमारा model paper. So best of luck, thank you so much, bye bye and take care.